दोस्तों, क्या आपको पता है कि China world over spying activities कर रहा है? ऑलरेडी एक वीडियो में हम आपको चाइनीज स्पाई एजेंसी MSS के बारे में बता चुके हैं और लास्ट वीक यूएस गवर्नमेंट ने चाइनीज ओरिजिन के लोगों को न्यूयॉर्क सिटी से एस्पियोनाज के चार्जेस पर अरेस्ट भी किया और हार्वर्ड के एक एक्स प्रोफेसर को भी रिसेंटली चाइनीज इंटरेस्ट को सपोर्ट करने के लिए इम्प्रिजन किया गया। साथ ही रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया में भी अलेक्जेंडर सेर्गो को चाइना के साथ सेंसिटिव इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए अरेस्ट किया गया। रीसेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग चाइनीज एंटिटीज 2021 से लेकर अभी तक स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी को 27 मिलियन यूएस डॉलर्स दे चुकी हैं और दूसरे यूएस कॉलेजेस में भी चाइना हाई अमाउंट में डोनेशंस कर चुका है, जिसे यूएस एंड वेस्ट में एक प्रो चाइनीज कैडर तैयार किया जा सके। तो दोस्तों, अगर चाइना यूएस और यूरोप की पावरफुल कंट्रीज में अपना इन्फ्लुएंस इंक्रीज करने में लगा है तो सोचिए इंडिया में भी चाइना कुछ ना कुछ कर ही रहा होगा।